आज हम बात करने वाले हैं इडिक्ट की बाइसिकल के बारे में तो इडिक्ट जो कम्पनी है इसमें इक का मतलब है इको फ्रेंडली या फिर इलेक्टरिक आप जो भी बोलने और एडिक्ट मतलब अल डे आइकें साइकल थू तो यह एक इनोवेटिव कम्पनी है जो 2015 में फाउंड हुई थी और इन्होंने यह बाइसिकल लॉंच की है और यह काफे टाइम से इस सेग्मेंट में मिलता है तो यह एक गेर वाली साइकल है और यह बेसिकली उन लोगों के लिए जो आफिस कम्यूटर्स है यह फिर सीनियर सेटेजन्स जो साइकलिंग करना पसंद करते हैं तो यह वह साइकल ले सकते हैं तो आप देख सकते हैं जैसे कि यह एक गेर वाली साइकल है और यह ज चार्जेवल मॉडियूल जो जिसका आप यहाँ पर देख सकते हैं एल आप का फंग्शनिया वह रिमोट के थूर कंट्रोल होता और बाकि यहां पर देख सकते हैं आपको यह लीदे मायन की बैटरी जो है 38 वोल्त की और 8.8 Ampere की और तो आप देख सकते हैं कि इसमें आपको आगे की तरफ जो है मोटर मिलेगा जो कि 250 W का मोटर होगा और उसको आगे लगाने आगे वाले वील में लगाने का एक मतलब ये भी है कि आप जब inclined road में जाएंगे तो आपको ये help करता है और ये एक मोटर का kit भी आत तो इसको install करना पीछे की तरफ थोड़ा difficult है और आगे की तरफ देखेंगे तो आपको आगे एक छोटा सा LED headlamp मिले गए ये 3 W का headlamp है और ये इस bicycle में आपको देख सकते हैं आप disc brake मिल जाता है तो ये देख सकते हैं पीछे से इसका लुक और इसकी सबसे बेस्टीज है काफी अच्छी है और इस light के खास बात है कि night के टाइम पर राइड कर रहे होंगे bicycle को तो night में आपको virtual path बनाए गए तो जो भी पीछे से गाड़ी आई इसको पता ले जाए कि कोई bicycle जा रही है तो ये basically safety feature है इस light का और इसमें एक और खास बात है कि इस bicycle में आपको suspension मिल जा आपकी suspension है basically तो अगर आप off-roading कर रहे हैं या फिर hilly area में जा रहे हैं तो basically आपको comfort level provide करता है तो आपको जो इसमें combination है आपको motor and lithium-ion की बैटरी है उसकी help से आपको 25 km per hour का speed मिल जाता है with the help of अगर आप पीछे वाला gear को थोड़ा properly use करते हैं तो आपको इसमें 35-40 km per hour की speed भी आराम से मिल जाती है एक और main point की बात करते हैं जो कि है charging तो आप इस lithium-ion battery को यहाँ socket से भी charge कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं एक charging port है तो यहाँ पर अपर डेयगकंख ली-प्लग-इन कर सकते हैं AC input को और यहां से आप डेयर्टली चारी कर सकते हैं और दूसरह option है कि आप डेयर्टली बैटरी को यूजर डिस्प्ले यूनिट है और इस पर आपको यहाँ पर अलग-लग टाइप की चीज़ें इन्फरमेशन मिल जाता जैसे आपका यह किलोमेटर पर आर की स्पीड और यह होगे अभी कितने टाइम तक यह बाइसिकल चली है और यहाँ पर आपको यह ट्रिप इंडिकेटर होगे कितने किलोमेटर से अभी तक चल चुके हैं इस ट्रिप में और यह बैटरी लेवल इंडिकेटर है कि कितनी बैटरी आपकी बची हुए है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह कौन से मोड बे चल रही है तो इसमें अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइपस ऑफ मो होगा और इसमें आपको यह दूसरा मोंड में मिल जाता है कि जिसमें आपने इस बाइसिकल में टोटल अभी तक कितना किलोमेटर कवर किया है तो यहाँ पर दिखा देगा कि आपने टोटल अभी तक कितना किलोमेटर को कवर किया है आपकी एवरिज स्पीड कितनी थी पू जो maximum speed थी वो दिखा रहा है तो अभी देख सकते हैं 40.7 की इसमें speed आ गई किलोमेटर पर आर में और यह जो बैटरी वोल्टेज है यह वो दिखा रहा है कि 36.8 का voltage रियल टाइम वोल्टेज आपको इसमें मिला है और यह बेसिकली आपका टोटल टाइम ट्रेवल टाइम कितना है तो यह इस यूजर डिस्प्लेए के इसमें यह सब फीचर्स मिलेंगे आपको और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह पीछे जो आपको ब्लूटूथ इंडिकेटर दिखता है उसका यहां पर एक छोटा सा रिमोट है तो इस रिमोट के यह से आप इसको डिफरेंट जो भी इसमें फीचर्स है वो चला सकते हैं इसमें और रेंज की बात करें तो इस एडिक्ट एलेक्ट्रिक बाइसिकल से आप 30-60 किलोमेटर का तो आप लोग यह सोचेंगे कि 30-60 कि इतना ज्यादा डिफरेंस कैसे है तो यह डिपेंड करता है कि आप साइकल कैसे चलाते हैं अगर आप पूरा ही बाइसिकल विद्धी हल्प ऑफ सिस्टम की बैटरी से चलाते हैं तो आपको 30 किलोमेटर का कवरेज तो अराम से मिल और अगर आपको यह बाइसिकल खरीदना है अगर आप इस बाइसिकल में इंटरस्टेड है तो आप यह तो क्रोमा के स्टोर में जा सकते हैं क्रोमा की एक गैजट्स ऑफ डिजायर करके कैटेगरी आती है तो उसमें वहाँ पर जाके आप पूछ सकते हैं तो आपको यह बा सकते हैं तो अगर आप इनकी ओफिशल वेबसाइट पर जाएंगे जो कि है e-edict.com तो उसमें आपको इनकी डिफरेंट प्रोडेक्ट्स के बारे में पता चलेगा और जैसे अगर आपको ये किट भी चाहिए तो आप पूरा ये अगर आपको अपनी बाइसिकल को इस बाइसिकल में कनवर्ट करना है तो ये किट आप ले सकते हैं एडिक.com से और नेक्स्ट वाली वीडियो में मैं इस बाइसिकल का राइड लूँगा और इसमें देखते हैं कि आपको क्या-क्या रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिलती है कित तो वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको रेगुलर बाइक अपडेट्स मिलते रहें थैंक्यू गाइस